ना कोई महंगी दवाइयाँ और ना ही कोई महंगा ट्रीटमेंट। हमारे इस चैनल पे हम आपका नेचुरल ट्रीटमेंट करते हैं नेचुरल चीज़ों से। उसी तरीके से फ्रेंड, मैं आप लोगों के लिए आज एक ऐसी नेचुरल चीज़ लेकर आई हूँ जो महिलाओं और पुरुषों की फर्टिलिटी को बूस्टअप करके गर्भ धारण करने में हेल्प करती है। संतान सुख पाने के लिए माता और पिता दोनों को भी हेल्दी रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए माता और पिता को अपनी दिनचर्या में प्राणायाम, योगा आसन ऐसी चीज़ें ऐड करना चाहिए। साथ ही में अपनी डेली डाइट में हेल्दी और वेल बैलेंस्ड डाइट को ऐड करना चाहिए। अब आपको कैसे पता चलेगा कि आपको हेल्दी और वेल बैलेंस्ड डाइट को कैसे ऐड करना है? आपकी थाली में यानी कि आपकी डाइट में नट्स, पत्तेदार सब्जियां, फल, डेयरी प्रोडक्ट, ये सारी चीज़ें आपकी दिन भर की डाइट में होनी चाहिए। या फिर आप Heena health Android application download कर सकते हैं, जहां पे हम डेली डाइट चार्ट अपलोड करते हैं। आज मैं आप लोगों के साथ में wheat Grass Powder के फ़ायदे बताने वाली हूँ इनफर्टिलिटी को क्योर करने के लिए, यानी कि गर्भ धारण करने के लिए। साथ ही में मैं आप लोगों के साथ में wheat Grass Powder की इनफर्टिलिटी success story भी शेयर करने वाली हूँ, जहाँ पे मेरी subscriber ने wheat Grass Powder का इस्तेमाल करके with in a month conceive किया है, जिससे कि आपको wheat Grass Powder इस्तेमाल करने के लिए मोटिवेशन भी मिले। तो चलिए friends, without wasting any time आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम मेल इनफर्टिलिटी की बात कर लेते हैं। जब हम पुरुषों को wheat Grass Powder का सेवन करने बोलते हैं तो ऐसे पुरुषों में स्पर्म काउंट और मोटिलिटी में बढ़ोतरी देखी जाती है, क्योंकि wheat Grass Powder में हाई लेवल में एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, जो कि मेल पार्टनर के लिए सुपर फूड माना गया है फर्टिलिटी को इम्प्रूव करने के लिए। इसलिए जिन पुरुषों को फर्टिलिटी की प्रॉब्लम है, स्पर्म काउंट या मोटिलिटी अच्छी नहीं है, तो उनको नेचुरल तरीके से बढ़ोतरी करने के लिए आप wheat Grass Powder का सेवन कर सकते हैं। अब हम महिलाओं की बात कर लेते हैं। व्हीट ग्रास महिलाओं में एफएसएच लेवल को नेचुरल तरीके से बढ़ाता है। जिन महिलाओं में एफएसएच लेवल लो होता है, ऐसी महिलाओं में ओव्यूलेशन या तो स्टॉप हो जाता है या फिर अंडे ग्रो होके रप्चर नहीं हो पाते। एफएसएच यानी कि फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ये हार्मोन आपके अंदर अंडे को बनने में और ग्रो करने में हेल्प करता है, यानी ओवरऑल ओवुलेशन करने में हेल्प करता है। अगर आपके अंदर एफएसएच लेवल कम है तो आप लोग भी व्हीट ग्रास का सेवन करके अपने अंदर एफएसएच लेवल को बढ़ा सकते हैं। जिन महिलाओं को अनएक्सप्लेनेड इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम है, सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल होने के बावजूद भी गर्भधारण नहीं कर पा रही हैं, तो ऐसी महिलाएं भी wheat Grass Powder का इस्तेमाल करके अपनी फर्टिलिटी को नेचुरल तरीके से इम्प्रूव कर सकती हैं। आजकल आपने देखा होगा 100 में से 80% महिलाएं अंडे की क्वालिटी की वजह से गर्भधारण नहीं कर पा रही।
या तो अंडे की क्वालिटी अच्छी नहीं होती या फिर ओवुलेशन से रिलेटेड डिसऑर्डर होता है। तो ऐसी महिलाओं के लिए व्हीट ग्रास सुपर फूड माना गया है फर्टिलिटी को इम्प्रूव करने के लिए। इसलिए अगर आपको अपना ओवुलेशन अच्छा करना है, एग की क्वालिटी को इम्प्रूव करना है, एफएसएच लेवल बढ़ाना है, या फिर अनएक्सप्लेनेड इनफर्टिलिटी है, या फिर कोई भी रीज़न है इनफर्टिलिटी का, तो आप व्हीट ग्रास का पाउडर करके अपनी फर्टिलिटी को नेचुरली बूस्टअप कर सकते हैं और गर्भ धारण कर सकते हैं। व्हीट ग्रास में antioxidant, vitamin C, vitamin E, chlorophyll, iron, calcium, magnesium, folic acid, ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं जो कि हमारी बॉडी को डिटॉक्सिफाई करता है और शरीर की सारी गंदगी को बाहर निकाल के सारे रोगों से हमें मुक्त रखने में हेल्प करता है। जहाँ पे आपकी बॉडी डिटॉक्सिफाई होना शुरू होती है, आपकी आधी प्रॉब्लम वहीं ख़त्म हो जाती है। महिलाओं में PCOD, PCOS, hormonal imbalance, ovulation नहीं होना, पीरियड बराबर से नहीं आना, ये सारी चीज़ें जो है हमारी बॉडी में गंदगी जमने की वजह से ही होती है। तो जैसे जैसे आपकी बॉडी डिटॉक्सिफाई होती है, आपकी ये सारी प्रॉब्लम ठीक होती है और आप गर्भ धारण करने के लिए अपनी बॉडी को रेडी करते हैं। इसलिए अपनी बॉडी को रेडी करने के लिए आप wheat Grass Powder का ज़रूर सेवन करें। अब मैं आपको बता देती हूँ कि व्हीट ग्रास का पाउडर आपको कैसे यूज़ करना है, इसको बनाने की विधि कैसी है। आपको एक गिलास पानी लेना है जो कि नॉर्मल होना चाहिए, ना ही गर्म होना चाहिए और ना ही ठंडा होना चाहिए। नॉर्मल टेम्परेचर पे जो आपका पानी होता है वो आपको लेना है और उसके अंदर एक चम्मच आपको wheat Grass Powder का डाल के अच्छी तरीके से मिक्स करके पी जाना है। ये आप दिन भर में कभी भी पी सकते हैं। आप चाहे तो ब्रेकफास्ट के बाद भी पी सकते हैं, लंच के बाद भी पी सकते हैं या रात में डिनर के बाद भी पी सकते हैं। ये टोटली आपके ऊपर है कि आपको कब पीना है, लेकिन दिन भर में आपको एक गिलास wheat Grass Powder का पानी ज़रूर पीना है ताकि आपकी बॉडी डिटॉक्सिफाई हो सके। इसको बनाने की विधि जो मैंने आपको अभी बताई है, ये दोनों भी लोगों के लिए लागू होती है, महिलाओं के लिए और पुरुषों के लिए। सिर्फ आपको एक गिलास पानी लेना है जो कि नॉर्मल टेम्परेचर पे होना चाहिए, उसमें आपको एक चम्मच wheat Grass Powder का डाल के पी जाना है। Wheat Grass Powder आपको कोई भी सुपरमार्केट या डी मार्ट में आसानी से मिल जाएगा। इन केस अगर आपको नहीं मिलता है तो मैंने इसका बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, जहां से आप इसको ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं। अब हम व्हीट ग्रास की सक्सेस स्टोरी देख लेते हैं। मेरी subscriber का नाम है Maheshwari Jangam. Thank you Heena ma'am, आज ही प्रेगनेंसी टेस्ट किया है, दो प्रेगनेंसी लाइन आई है, बहुत ज़्यादा खुश हूँ। दो साल से ट्राई कर रही थी कंसीव करने के लिए, नहीं हो रहा था, बहुत ट्रीटमेंट कराया। डॉक्टर ने मुझे आईयूआई सजेस्ट किया था क्योंकि मुझे अनएक्सप्लेनेड इनफर्टिलिटी थी।
सारी रिपोर्ट नॉर्मल होने के बावजूद भी मुझे गर्भधारण नहीं हो रहा था। फिर मैंने आपका यूट्यूब पर चैनल देखा, बहुत सारी सक्सेस स्टोरी देखी, फिर मैंने आपका कंसल्टेशन लिया। कंसल्टेशन के दौरान आपने मुझे दो तीन टिप्स दी थी, black raisin water, wheat grass powder, pranayama और leg up the wall position. Madam, आपकी यह टिप्स फॉलो करके मैं गर्भ धारण कर लिया है। आपकी यह सारी टिप्स मेरे लिए मैजिक की तरह काम कर। मैं सभी बहनों से कहना चाहती हूँ जो गर्भ धारण करना चाहती हैं, हीना मैम की टिप्स फॉलो कीजिए, बिना किसी दवाई के आप भी गर्भ धारण कर लेंगे। Once again thank you ma'am. तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं महेश्वरी जंगम ने अपना पॉजिटिव फीडबैक हमारे साथ में शेयर किया है। कंसल्टेशन के दौरान मैंने इनके साथ में दो तीन टिप्स शेयर की थी। अनएक्सप्लेनेड इनफर्टिलिटी का प्रॉब्लम अगर आपको भी है, सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल होने के बावजूद भी आप गर्भ धारण नहीं कर पा रहे, तो आप लोग भी ये चार टिप्स फॉलो करके गर्भ धारण कर सकते हैं। चार टिप्स में इन्होंने बताया है black raisin water, pranayama, wheat grass powder और leg up the wall position. इन चारों भी टॉपिक्स के ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाया है जिसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अगर आप लोग भी ये चारों टिप्स फॉलो करना चाहते हैं, पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं, आपको नहीं पता है, तो वो वीडियो एक बार ज़रूर चेकआउट कर लीजिए। टिप फॉलो करने से पहले डिटेल वीडियो देखने के बाद ही टिप्स फॉलो कीजिए। तो फ्रेंड्स, आई होप इस वीडियो के अंदर दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर आप लोग भी नेचुरल तरीके से अपनी फर्टिलिटी को बूस्टअप करना चाहते हैं और गर्भ धारण करना चाहते हैं तो अपनी डेली लाइफ में wheat Grass Powder का सेवन ज़रूर करें। वीडियो अगर आपको दिल से पसंद आता है तो like, comment, share and subscribe ज़रूर करें। अगर आप लोगों के दिमाग में कुछ न्यू टॉपिक्स है जिस पे आप चाहते हैं मैं वीडियो बनाऊं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख कर दे सकते हैं। इसी तरीके की लेटेस्ट इनफर्टिलिटी टिप्स के लिए आप हमारे हीना हेल्थ एंड्रॉयड एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पे daily diet chart, ovulation calculator वगैरह सब मिल जाएगा आपको, जिसका मैं डाउनलोड करने का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी।